जी नमस्कार।
जी।
मेरे पास पतंजलि फूड्स के चालीस शेयर है और उसको मैंने एवरेज ग्यारह सौ तीस किस्त में लिया था। तो अभी तो रेट काफ़ी कम है, क्या ग्यारह सौ तीस रुपये के दाम।
1130 ठीक है, 1130 वाला जब शेयर 930 का हो जाए तो थोड़ा सा नुकसान ये जो है दर्द देता है और कहीं ना कहीं सवाल भी खड़े करता है कि अब करना क्या है। ऐसे लोगों की मदद भी करते हैं। और अविनाश जी आप ही बताइए पतंजलि फूड्स कैसे देखना चाहिए, क्योंकि हमने डेढ़ हज़ार रुपये के आसपास के इसमें भाव देखे, अब ये शेयर करेक्ट होके हज़ार रुपये के नीचे, साढ़े नौ सौ के भी नीचे इनफैक्ट है ये, तो आपको एवरेजिंग के मौके दिख रहे हैं इसमें, या फिर जो हाल फिलहाल थोड़े से एक प्रमोटर होल्डिंग को लेकर थोड़ी सी चर्चाओं में पिछले दिनों थी ये कंपनी, लेकिन अब प्रोसेस्ड फूड वाला जो धंधा है उसको लेकर ना थोड़ा सा ना उत्साह भी है और कई जगह ये प्लांट्स भी अपने लगा रही है। आपको लगता है कि एवरेजिंग करना चाहिए इसमें अविनाश जी, या फिर जो है शेयर इसको बना कर रखें, इसको बस होल्ड करें?
नहीं, मुझे मेरे ख्याल से अभिषेक, इस कंपनी में अगर नजरिया 12 से 18 महीने का है तो इसमें जरूर एक एवरेजिंग का अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। आ, मेरे ख्याल से देखिए ये कंपनी में अंडर परफॉर्मेंस इसलिए आई है क्योंकि प्रॉफिटेबिलिटी पिछले दो क्वार्टर्स में काफी सिग्निफिकेंटली दबी हुई है। होपफुली एक बार इनपुट प्राइसेस का प्रेशर निकल जाएगा तो इनके पास बहुत अच्छा ज्योग्राफिकल नेटवर्क है, अच्छा प्रोडक्ट मिक्स है और जैसे आपने कहा कि प्रोसेस फूड्स का बिजनेस भी उनको मिला है, तो मेरे ख्याल से अगले साल डेढ़ साल में अच्छी रिकवरी के संकेत दिख रहे हैं। थोड़ा सा समय इनको इस स्टॉक में रहना चाहिए, अगर हो सके तो थोड़ा एवरेज करें, लेकिन नजरिए कम से कम 12-18 महीने का रखें।
ठीक है, थोड़ा सा नजरिया आप लंबा रखिए, 12 से 18 महीने तक आप और इसको होल्ड कीजिए, आपके नुकसान की भरपाई भी करेगा और अगर आप कमाना, कमाई करना चाहते हैं तो आपके लिए एवरेजिंग का मौका भी ये शेयर दे रहा है।